हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं 6th class NCERT math exercise 7.6, इसका क्वेश्चन नंबर 3 कर रहे हैं हम। चैप्टर का नाम Fractions है। क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में वो जरा ध्यान से देखिए, समझिए। Naina was given one one by two piece of cake and Najma was given one one by three piece of cake. Find the total amount of cake was given to both of them. Naina को केक का वन वन बाय टू पीस दिया गया और नजमा को दिया गया वन वन बाय थ्री पीस। दोनों को मिलाकर के कितना केक दिया गया? क्लियर हुआ? अब वन वन बाय टू एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है, इसको हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखेंगे, मतलब एक केक से ज़्यादा केक मिला है इसको, नैना को। मिक्स्ड फ्रैक्शन से हम इम्प्रॉपर में बदलेंगे तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो आए उसमें ये प्लस करेंगे, two one is two, two plus one three, three by two. Again इसको इससे मल्टीप्लाई, जो आए उसमें ये प्लस थ्री, ये टू का टू रहेगा, थ्री बाय टू आ गया। इसी तरीके से यहाँ पर भी करेंगे, नजमा को मिला वन वन बाय थ्री, तो इस, इसको भी एक से ज़्यादा केक ही मिला है। इसको इससे मल्टीप्लाई, जो आए इसमें प्लस ये फोर बाय थ्री, दोनों को मिलाकर के कितना मिला तो वो दोनों को प्लस कर देंगे। याद रखिएगा ज़्यादातर स्टेटमेंट्स आपको क्वेश्चंस में ही मिल जाती है। तो मैंने क्या लिखा, Naina was given piece of cake is equal to, Naina was given cake, मैंने पीस भी नहीं लिखा, सिर्फ केक लिखा है, अंडरस्टूड है, कोई दिक्कत नहीं है, इतना इनफ है। इसी तरीके से Najma was given cake is equal to इतना फोर बाय थ्री, तो कोई दिक्कत नहीं है, पीस ऑफ केक नहीं लिखा, लिखना चाहे तो लिख सकते हैं। इसी तरीके से total amount of cake was given to both of them, total amount of cake was given to both of them, मैंने यही से देख करके लिखी है। खुद की तरफ से बनाना चाहो तो आप बना सकते हो। Fraction of cake given to Naina is equal to इतना। अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो आप बनाइए, अच्छा रहेगा, और अपनी इंग्लिश अगर अच्छी नहीं है तो उससे अच्छी बनाइए, ठीक है, पहले से बेटर बनाइए। तो देखिए अब दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, इसका मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट ही एलसीएम होगा। इसको हम ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको हम ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये लाइक फ्रैक्शंस में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको टू से, थ्री थ्री जार नाइन बाय में सिक्स, फोर टू जार एट बाय में सिक्स, इन दोनों का प्रोडक्ट ही एलसीएम होता है। कब? जब दोनों में कुछ भी कॉमन ना निकले। टू और थ्री में कुछ भी कॉमन नहीं है, दोनों किसी भी नंबर से डिविजिबल नहीं है। Nine and eight seventeen, seventeen by six आपको आंसर मिलता है, राइट। तो इसको हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे।
सेवनटीन को सिक्स से डिवाइड करते हैं, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सेवन माइनस टू फाइव, तो यहाँ पर तो सिक्स ही रहेगा, यहाँ आएगा कौन, क्वोशेंट टू, यहाँ आएगा remainder five, two five by six. ये आपका आंसर हुआ। Is that clear? आसान है ना? हाँ, तो इस तरह से प्रैक्टिस करते रहिए। और अब आपने क्या करना है, आपने करना है वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और अगर कर दिया तो thank you very much. Share कीजिए अपने दोस्तों से ताकि वो भी इससे फायदा ले सके। कमेंट कीजिए अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं। बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। तो thank you students for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करें नेक्स्ट कोई solution. Always have a great time. Bye.